हाई फ्रेंज आज मैं आपके लिए बिलाउज में टक्स फाइंट के ही वीडियो लेकर आई हूँ कि टक्स फाइंट के लिए कितनी दूरी हमें चाहिए कितनी दूरी पर हमें टक्स फाइंट लगाने होते हैं उसकी वीडियो मैं आपके लिए step by step फार्मुले के साथ लेकर आई हूँ जिससे के आपको बिलाउज कटिंग में कोई भी परेशानी ना हो उसके लिए मैंने आज ये special वीडियो पना रखी है तो यहाँ पर हम ज्यादा time waste न करते हुए वीडियो को सुरू करते हैं जितना भी हमारा मेजरमेंट है उस हिसाब से मैंने निसान लगा लिया है यहाँ पर हमने यह चैस्ट का निसान लगाया है चालीस इंच के हमारी चैस्ट है तो मैंने यहाँ पर साड़े दस भी निसान लगाया है यह हमारा फ्रंट वाला हिस्सा है यहां पर हमने आधा इंच ज्यादा निसान लगाए क्योंकि फ्रांट वाली में यहां पर हमें भूकाई की पट्टी भी बनाई होती है और यहां पर से प्लेट्स भी परती है तो आधा इंच हमने मैंने पढ़ा के रखा हुआ हुआ तो डग्स पाइंट का जो हमारा उस हिसाब से 40 का चौथा हिस्सा होता है 10 इंच और 10 इंच में हमने 1 इंच प्लस करना होता है तो आगे हमारा 11 इंच यहां पर अब जैसे अगर आपकी जितनी भी चेस्ट है उसका चौथा हिस्सा प्लस 1 करना है आपकी 36 इंच की चेस्ट है तो उसका 9 इंच है तो 10 इंच कर तो यहां पर देखें यहां से यहां पर हमने से इंच टेप को रखा हुआ है 11 इंच पर हमने निसान लगा दिया क्योंकि हमारी चैस्ट सी 40 इंच की थी 40 का फोर्थ भाग होता है 10 10 में हमने 1 प्लस गिया तो टोटल हो गया 11 इंच तो 11 इंच पर हमने यहां पर निसान लगा दिया यह हमारा हो गया टक्स फाइंट तो यह फाइंट हमारा मेल होता है अब यहां से यहां तक की दूराई तो हमने निकाल दी चैस्ट का चौता हिसा प्लस वन हो गया यह वाली दूरी अब यहां से यहां तक की दूरी को भी हमने चैस्ट के हिसाब सही लगाना होता है इसमें होता है यह दूरी होती है चैस्ट का दसवा हिसा तो 40 का 10 इस्सा क्या होगा? 4 होगा तो यहां से हमने इसकी जो दुराई रखनी है यहां से 4 इंच पर रखनी है तो 4 इंच का हमारा यहां पे आ रहा है तो यहां पे हमारा यह हमारा main point होता है चुन्दर जो हम मेरे plates ब्लाउज में पढ़ती है यह वाला point में होता है आप इसको निकालने का फार्मूला में आपको बता दिया है यहां से लंबाई चेस्ट का चौथा हिस्सा प्लस वन और यहां से यहां तक की जोड़ा जितनी भी आपकी चेस्ट होगी उसका दस्वा हिस्सा लेना होगा आपनी तो यहां पर 40 इंची की चेस्ट है तो उसका दस्वा हिस्सा हमारा फोर होता है तो यह हो गया हमारी main plates तो इसे हमने यहां तक सीधा कर लेना है यहां से भी हमने 40 इपन निसा लगा लिया तो यह हमारी main plates होगी अब यहां से जो और plates पढ़ेंगी उनको हम क्या करेंगे जितनी भी हमारी यहां से यहां तक दुराई जैसे 4 इंच है तो उसका हादा आओ गया 2 इंच तो यहां पर हमने इन plates की दुराई रखनी है 2-2 इंच रखनी है तो यहां से हमने अब क्या करना है इंच टेप को यहां से इस तरह से रखना है बिल्कुल एकदम हमने ऐसे सीधा भी नहीं रखना है थोड़ा इसको हमने तिर्चा कर लेना है एक निसान हम यहां पर लगाएंगे अब यहां से भी हमने 2 इंच की दुराई पर एक और निसान लगाना है थोड़ा हमने इसे अंदर को लेना है जो यह यहाँ पर इसे एकदम सीधा भी ने करेंगे थोड़ा सा इस पॉइंट से इस वाले पॉइंट से अंदर को लेना है यह होगा अब यहाँ से इधर वाली जो प्रेट होगी यहां से हमने यह इसी तरिक जैसे हमने यहां पे डाली उसे की सिद में यहां पर डाले है तो यह हो गए हमने और पॉंट और यह वाली प्लेट्स भी हमने बिल्कुल यहां पर ऐसे सीधा नहीं करना है यह वाली प्लेट्स पर हमने यहां पर सीधी डालनी होती है और यह वाली प्लेट्स पर हमने ऐसे सीधी नहीं करनी है थोड़ा इसको यहां से ऐसे तिर्चा लेकिया आना है इस तरके से तिर्चे में डालनी है और इस प्लेट्स को हमने यहां पर ऐसे डालनी है तो यह हो गया हमारा प्लेट्सो का मेजरमेंट तो आपको समझ मा आ गया होगा वीडियो पसंद आए वीडियो यूसफुल लगे तो वीडियो को लाइफ सेयर सस्क्राइब जरूर करें धन्यवाद